हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिवानी। स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। दोस्तों, आज मैं आप लोग से शेयर करने जा रही हूँ चावल के बड़े की रेसिपी। ये बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बेहद टेस्टी लगता है। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चावल का क्रिस्पी और क्रंची बड़ा बनाने के लिए यहाँ पे हम एक बाउल में लेंगे एक कटोरी चावल का आटा। उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर उसको बारीक कट करके डालें। और एक चम्मच डाल दिए अदरक लहसुन का घिसा हुआ अदरक लहसुन डाल दिए हैं। और उसके बाद इसमें डाल दिए हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और इसमें हम इस वक्त डाले थे एक कटोरी, जिस कटोरी से हम चावल का आटा लिए थे उसी कटोरी से एक कटोरी दही भी लिए थे, पर उसका हम क्लिप रिकॉर्ड करना भूल गए, तो उसके लिए सॉरी दोस्तों। तो दही डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। और उसके बाद जिस कटोरी से हम दही लिए थे उसी कटोरी से एक कटोरी पानी लिए हैं और पानी को हम इसमें डाल देंगे। पानी आपको कम या ज़्यादा लग सकता है, पर दही उतना ही ले जितना आप चावल का आटा ले रहे हैं। तो पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसका एक ठीक सा घोल तैयार कर लेंगे। ना ज़्यादा गाढ़ा बनाना है घोल को और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। तो पहले इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से घोल होना चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला है। तो इसमें आधा कटोरी और हम पानी का इस्तेमाल किए हैं। टोटल हम इसमें डेढ़ कटोरी पानी दिए हैं और एक कटोरी दही दिए हैं। और अब हम इसमें डाल दिए हैं कटा हुआ धनिया पत्ता। तो आधा कटोरी कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दिए और सभी चीज़ों को अच्छे से कर देंगे मिक्स। और उसके बाद हम इसको पकाएंगे। तो चलिए सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसको हम पका लेते हैं। तो यहाँ पे हम गैस ऑन करके पैन चढ़ा लिए हैं, उसमें हम डाल दिए हैं दो से तीन चम्मच रिफाइन ऑयल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम जो घोल बन तैयार किए थे चावल के आटे का, उसको अब हम इसमें डाल देंगे और इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये डो की फॉर्म में ना आ जाए, तब तक हम इसको पकाएंगे। तो लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे पकाना है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो से तीन मिनट में आसानी से गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो आप देख ही सकते हैं अभी ही ये गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। तो इसको लगातार चलाते रहना है, बीच में नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये जल जाएगा। तो ये देखिए, इस तरीके से लगातार चम्मच की मदद से चलाते हुए और इसको हमें दो से तीन मिनट तक पका लेंगे या फिर तब तक पकाएं जब तक ये डो की फॉर्म में ना आ जाए। तो चलिए अब इसको पका लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं अभी भी ये गाढ़ा होना शुरू हो चुका है, कितना जल्दी, बस कुछ सेकेंड ही ये पका है और ये गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको पका लेते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, चावल का आटा जो अच्छे से वो जो मिक्स था चावल के आटे का, वो अच्छे से पक चुका है और ये डो की फॉर्म में भी आ चुका है। तो अब हम गैस को कर देते हैं ऑफ और इसको थोड़ा सा ठंडा कर देते हैं। एकदम ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा ठंडा कर देंगे तब हम इसके बड़े बनाएंगे। तो चलिए इसको हम ठंडा होने देते हैं।
आटे का मिक्स थोड़ा सा ठंडा हो चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चुटकी बेकिंग सोडा। ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चुटकी डाल के और इसे हम आटे में अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसके बड़े तैयार करेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा गर्म रहे तभी इसको मिक्स करना है। ये थोड़ा सा गर्म ही है तभी हम इसको मिक्स कर रहे हैं। इसको अच्छे से मिक्स करके और उसके बाद हम इसके बड़े तैयार करेंगे। बेकिंग सोडा को अच्छे से कर दिए हैं मिक्स। अब हम हाथों में लगाएंगे तेल और इसके बनाएंगे बड़े। तो इस मिक्स में से थोड़ा सा हिस्सा लेंगे और इसको हम गोल गोल करेंगे। अगर आप हाथों में तेल लगा लेंगे तो ये मिक्स जो है थोड़ा सा भी नहीं चिपकेगा। तो ये देखिए थोड़ा सा भी नहीं चिपक रहा है। तो इसको इस तरीके से गोल गोल करके और जिस तरीके से मार्केट में मिलता है ना बड़ा, बिल्कुल वैसा ही हम बना रहे हैं। आप चाहे तो इसको टिक्की के भी शेप में बना सकते हैं या फिर आप अपने मनपसंद शेप में ही भी इसको बना सकते हैं। और अब हम इसको बीच में गोल गोल करके और बीच में होल कर देंगे, उंगली की मदद से इसमें छेद कर देंगे। तो बिल्कुल ऐसा ही बड़ा मिलता है मार्केट में। तो ये देखिए एक बड़ा जो है हमारा बन चुका है। तो इसको हम निकाल देते हैं प्लेट में और इसी तरीके से एक और बड़ा हम आप लोग को बना के दिखाते हैं। तो इस मिक्स में से फिर से हम नींबू के साइज इतना हिस्सा लेंगे और इसको गोल गोल करके, हाथों में तो तेल लगा ही हुआ है, तो अब हम इसको इस तरीके से गोल गोल करके हाथों के नीचे प्रेस करेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और हाथों के नीचे प्रेस करेंगे और इसमें छेद कर देंगे। ये देखिए प्रेस करके ज़्यादा ना मोटा बनाना है और ना ही पतला बनाना है। और ये देखिए इस तरीके से प्रेस करके और छेद कर देंगे और लीजिए तैयार है हमारा एक और बड़ा। और इसी तरीके से सभी बड़े को हम बना लेते हैं और उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों सभी बड़े को हम बना लिए हैं और आप देख सकते हैं एक कटोरी आटे में कितना सारा बड़ा बन गया। तो चलिए अब हम इसको करेंगे फ्राई। तो बड़े को फ्राई करने के लिए तेल को हम पहले ही से गर्म होने के लिए डाल दिए थे पैन में। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और अब हम इसमें ये डो का थोड़ा सा हिस्सा डाल के देखेंगे जो तेल गर्म हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हैं तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे मीडियम और उसके बाद इसमें एक एक करके सभी बड़े को डाल देंगे और उसको हम मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे। ये देखिए इस तरीके से एक एक करके सभी बड़े को हम डाल देते हैं। तो जितना इस पैन में अटेगा उतना हम बड़े को डाल देते हैं और उसके बाद इसको हम अभी नहीं पलटेंगे, इसको थोड़ा सा पकने देंगे तब इसको पलटेंगे। अगर अभी पलट देंगे तो ये टूट जाएगा, इसलिए अभी बिल्कुल भी नहीं पलटना है, थोड़ा सा पकने देते हैं तब हम इसको पलटेंगे। तो बड़े को हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लिए हैं मीडियम फ्लेम पे। अब हम इसको पलट देते हैं और ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा कलर आ चुका है एक तरफ से। तो दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से क्रिस्पी होने तक हम इसको पकाएंगे। तो एकदम हल्के हाथों से सभी बड़े को हम पलट देते हैं और दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको पका लेंगे। लेकिन मीडियम फ्लेम पे ही पकाएं, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है। इस बड़े को हमें मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। तो चलिए सभी बड़े को हम पलट देते हैं।
तो सभी बड़े को हम पलट दिए और दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम मीडियम फ्लेम पे पका लेते हैं और उसके बाद हम आप लोगों को दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, चावल के आटे का बड़ा जो है दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आया है और ये जो है एकदम क्रिस्पी क्रंची बना और खाने में बेहद टेस्टी लगेगा। तो चलिए अब हम इसको एक एक करके सभी बड़े को निकाल लेते हैं एक प्लेट में और बाकी बचे हुए बड़े को भी इसी तरीके से हम फ्राई कर लेते हैं और उसके बाद हम आप लोगों को दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, क्रिस्पी और क्रंची और बहुत ही कम सामान से बनने वाला ये चावल के आटे का बड़ा बन के है तैयार। तो हम इसको सर्व किए हैं टमाटो केचप के साथ। आप इसको किसी भी हरी चटनी या फिर ऐसे भी खाएंगे तो ये टेस्टी लगेगा। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे बड़े सभी को ये बड़ा बहुत पसंद आने वाला है। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।